Hi guys, so today we are starting chapter number 11 that is air and water. देखो हम लोग का जो अर्थ है ना, सिर्फ यूनिवर्स में, पूरा ब्रह्मांड में सिर्फ अर्थ ही ऐसा है जिसमें एटमॉस्फेयर पाया जाता है, ठीक है, और तभी हम सांस ले पाते हैं। इसी के अंदर बहुत सारा गैसेस होता है जैसे ऑक्सीजन, है ना, ये नहीं रहेगा तो हम लोग का मौत हो जाएगा तुरंत ही, कुछ मिनट में ही, है ना। तो ये जो है एक ब्लैंकेट है, एक थिन ब्लैंकेट है जो हम लोग को बहुत सारा चीज़ से प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, हार्मफुल रेज से प्रोटेक्ट करता है, और बहुत सारा जो इसमें चेंजेस होता है तो वो भी देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो चलो let's start. Air and water are very important for life, है ना, हवा और पानी बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे जीवन के लिए। We can not survive even for few minutes in the absence of air. अगर हवा नहीं रहा कुछ मिनट के लिए भी तो हम लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, हम लोग का मौत हो जाएगा। Similarly surviving long without drinking water is not possible. इस तरह हम लोग अगर पानी नहीं मिला बहुत दिन तक तो भी क्या होगा, हम लोग का मौत हो सकता है। Other than direct consumption water is used for many other purposes in our day life. पानी जो क्या है हम लोग ड्रिंक ड्रिंकिंग पानी पीने के लिए यूज़ करते हैं, मगर सिर्फ वो कंजम्पशन के लिए नहीं, पानी और भी अलग-अलग चीज़ के लिए है ना यूज़फुल होता है हम लोग के डेली लाइफ में, वो सब भी देखेंगे। ओके, एयर एंड एटमॉस्फेयर है ना, क्या है ये? Although we can not see air it is present all around us. हवा को हम लोग देख नहीं सकते हैं, ठीक है, मगर ये हमारे आसपास है। We can feel the presence of air in the rustling of leaves. हम लोग हवा को महसूस सिर्फ कर सकते हैं, हवा जब चलता है ना, पेड़ पौधे हिलते हैं तो वो सब देख सकते हैं हम लोग, सुन सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। The clothes hanging out for drying sway when air moves, है ना, हम देखते हैं कि अगर कप, कोई कपड़ा अगर सुखाने दिए तो हवा इस तरह से मूव करता है, क्यों? क्योंकि हवा चल रहा है तब ना मालूम चलता है कि हवा चल रहा है बहुत तेज़। ओके, तो हम लोग हवा को बस फील कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> Our earth is surrounded by a thick blanket of air called atmosphere. जो बताएं कि हम लोग अर्थ एक थिक ब्लैंकेट, थिन बोल दिया सॉरी, थिक ब्लैंकेट, ठीक है, है तो वो एयर के ब्लैंकेट जैसा है इस तरह से, तो वही इसको बोलते हैं हम एटमॉस्फेयर बोलते हैं, ठीक है। This atmosphere is held by earth's gravity. और ये जो <clears throat> ये जो एटमॉस्फेयर है ये कैसे मतलब कि अर्थ के पास आसपास है, तो वो ग्रेविटी के कारण है, अर्थ का ग्रेविटी के कारण। Okay, there is no air in the space. अगर हम कुछ, कुछ सौ किलोमीटर, 400, 300 किलोमीटर, 350 या 400 किलोमीटर ऊपर चले जाएं, है ना, अर्थ के 400 तो ज़्यादा बोल दिए, इतना तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन होता है, 300, 350 के पार जाएंगे तो क्या होता है, स्पेस आ जाता है। <clears throat> Space जैसे ही आया, एटमॉस्फेयर के बाहर जैसे ही निकले तुम, एटमॉस्फेयर के बाहर जैसे ही कदम मतलब कि तुम्हारा स्पेसशिप जो भी जाएगा, तो यहाँ पे एयर नहीं होता है, वहाँ पे एयर नहीं होता है, मतलब वहाँ तुमको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा। So एटमॉस्फेयर बहुत ही ज़रूरी है इसके लिए। ओके, एक मिनट रब करने देते हैं। There is less air on high mountains and under water. और जहाँ तुम जितना हाई एल्टीट्यूड में जाओगे, एल्टीट्यूड का मतलब जितना ऊंचाई में तुम जाओगे वहाँ पे हवा का कमी होने लगेगा, ठीक है। इसी जैसे तुम देखते हो माउंट एवरेस्ट का जो चढ़ाई करते हैं, माउंट एवरेस्ट जो सबसे हाईएस्ट पीक है, है ना, eight eight four eight point eight six metre high है। तो ये जो हाइट है, इतना ऊपर अगर कोई इंसान चढ़ रहा है तो वो है ना, उसको एयर का ज़रूरत पड़ेगा, ऑक्सीजन का ज़रूरत पड़ने लगेगा। वो डायरेक्ट इसी तरह से मतलब नॉर्मल तरीका से वो चढ़ नहीं पाएगा ऊपर में, बहुत ही कम, बहुत ही मिनिमम एयर उसको मिलेगा। तो इसके कारण वो ऑक्सीजन सिलेंडर लेके, है ना, इस तरह पीठ में टांग के, है ना, ऑक्सीजन सिलेंडर लेके चढ़ता है, ठीक है। ऐसे नॉर्मली तुम वहाँ पे तुम्हारा मौत हो सकता है ऑक्सीजन की कमी से। तो जैसे जैसे तुम एल्टीट्यूड के ऊपर जाओगे तो वैसी वैसी एयर का कमी होता जाएगा। और इसी तरह से पानी के अंदर भी, भी एयर नहीं होता, ठीक है। तो there is less air on high mountains, कम हवा होता है हाई माउंटेन्स में और अंडर वाटर, पानी के अंदर। पानी के अंदर भी कुछ डिसॉल्व होता है, ऑक्सीजन डिसॉल्व होता है, ठीक है, जिससे मछली सांस लेती है। मगर क्या है, जैसे जैसे तुम और डीप जाते जाओगे लेस होते जाएगा, ठीक है। ऐसे पानी में बहुत लेस ही ऑक्सीजन या फिर जो भी है एयर होता है। The atmosphere protects our earth from the severe heat and light of the sun as it reflects from it. देखो हम लोग का एटमॉस्फेयर है ना बहुत ही ज़रूरी है, और सिर्फ अर्थ ही ऐसा है जिसमें एटमॉस्फेयर होता है। और ये जो है क्या काम करता है, पहले तो हम लोग जितना भी गैसेस है, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, ये जो इसमें है, पर सन का जो रेज होता है ना वो हार्मफुल होता है। क्या होता है? हार्मफुल, ठीक है। <clears throat> इससे हम लोग को स्किन कैंसर भी हो सकता है, इतना हार्मफुल होता है। यूवी रेज, अल्ट्रावायलेट रेज एक रेज होता है जो सन से आता है, तो इससे प्रोटेक्ट करता है, ये बहुत ही हार्मफुल होता है, ठीक है। तो ये अंदर ना घुस पाए तो ये एटमॉस्फेयर का ये रोल होता है कि ये अंदर इसको मतलब अंदर पेनिट्रेट नहीं कर पाए, इसको रोक लेता है। पर हम लोग जो इंसान लोग हैं ना बहुत ही लालची है, तो हम लोग क्या किए हैं, हम लोग बहुत सारा इंडस्ट्री लगा दिए हैं, बहुत सारा मशीन्स वगैरह बनाए हैं, बहुत सारा <clears throat> chemicals बनाए हैं, जैसे कि फ्रिज, फ्रिज हो गया बहुत सारा, तो उसमें जो गैसेस लगाते हैं, गैस होता है ना, या क्लोरोफ्लोरोकार्बन सुने होगा कभी, तो ये सब गैस के वजह से, इंडस्ट्री का पॉल्यूशन की वजह से क्या होता है ना, ये एटमॉस्फेयर में छेद होने लगा है, एटमॉस्फेयर में क्या होने लगा, छेद होने लगा है, और उसके थ्रू यूवी रेस अंदर आ जा रहा है, उस, उसके थ्रू यूवी रेस अंदर आ जा रहा है और बहुत सारा बीमारी हम लोग को हो जाता है इसके कारण। तो खैर ये ठीक भी हो रहा है एटमॉस्फेयर हम लोग का जो, जो छेद हुआ था। खैर उससे आगे आते हैं हम लोग।
This is why the days do not become too hot and oh sorry ऊपर है ना। The atmosphere protects our earth from severe heat and light of the sun as it reflects on हम थोड़ा दूसरे टॉपिक में चले गए। एटमॉस्फेयर जो हम लोग का है ना, ये क्या करता है, सन का जो रेज है, हार्मफुल रेज को तो बचा दिया, पर जो नॉर्मल हीट है, जो नॉर्मल हीट है वो तो अंदर आता है, वो अंदर आता है। <clears throat> और क्या होता है, ये ट्रैप हो जाता है। क्या होता है, ट्रैप हो जाता है, मतलब फंस जाता है अंदर, एटमॉस्फेयर अपने आप में फंसा लेता है। क्यों? इसका रोल इसलिए है क्योंकि जब रात होती है, रात होती है तो क्या करता है, ये जो हीट अपने में फंसाया है अर्थ, ठीक है, एटमॉस्फेयर में, ये रिलीज़ होता है, अर्थ के ऊपर में रिलीज़ होता है, ठीक है। तो रिलीज़ होने के कारण क्या होता है, रात ठंडी नहीं होती ज़्यादा, रात ठंडी नहीं होती है, समझ में आया? रात अगर बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाएगी तो हम लोग मर सकते हैं, हम लोग इंसान लोग मर सकते हैं, समझ में आया? तो इसी तरह से एटमॉस्फेयर जो है अपने आप को, मतलब हीट को अपने में ट्रैप कर लेता है। This is why the days do not become too hot. और क्या होता है इसके कारण, एक तो पहले क्या किया, ज़्यादा हीट को आने नहीं दिया, ख़राब रेज को आने नहीं दिया, और ज़्यादा जो हीट है उसको भी वो एब्जॉर्ब कर के रखा, तो ज़्यादा इसको हॉट भी नहीं कर, मतलब कि अपने जो अर्थ है इसमें ज़्यादा हॉट भी नहीं हुआ डे के टाइम में, दिन के टाइम में ज़्यादा हॉट भी नहीं हुआ, और जब रात हुआ तो ये हीट रिलीज़ किया, ठीक है, हीट रिलीज़ हुआ, और इसके कारण क्या हुआ, रात भी ज़्यादा कोल्ड नहीं हुआ, है ना, become too cold, not not become too cold, तो रात ज़्यादा ठंडी नहीं हुई। तो एटमॉस्फेयर का बहुत सारा रोल है। It also gives the required amount of sunlight to green plants so that they can make their own food. और हम जानते हैं कि सूरज का रोशनी क्या काम करता है, है ना, प्लांट कैसे फोटोसिंथेसिस ये प्रोसेस से अपना खाना बनाते हैं, सॉरी फोटोसिंथेसिस खाना बनाते हैं, तो ये सनलाइट की वजह से भी होता है, ठीक है। तो सनलाइट बहुत ज़रूरी है प्लांट के ग्रोथ के लिए। Atmosphere also stops meteors from hitting our earth. और इसका अलग एक काम भी है, टूटता हुआ तारा सुने हो ना, तो वो टूटता हुआ तारा नहीं होता, मेटियोर्स होता है, ठीक है। मेटियोराइट्स बोलो या एस्टेरॉयड बोलो, बड़ा बड़ा जो पत्थर होता है वो क्या होता है, कभी कभी अर्थ का ग्रेविटी उसको टान लेता है अपने अंदर, तो ये अंदर आता है। मगर जैसे ही एटमॉस्फेयर में ये आता है तो ये इतना थिक होता है एटमॉस्फेयर हम लोग का, इतना थिक होता है कि ये बर्न हो जाता है। ये क्या होता है, बर्न होता है, और हम लोग का धरती के अंदर पहुँचने से पहले, टकराने से पहले जल जाता है। इसीलिए हम लोग को क्या दिखता है, टूटता हुआ तारा दिखता है, जला हुआ। पर टूटता तारा नहीं होता, वो पत्थर होते हैं, ठीक है। उल्का पंड, उल्का पिंड, इस तरह से कुछ नाम है हिंदी में, ओके। तो एटमॉस्फेयर के बारे में जान लिए हम लोग। <clears throat> अब उसके लेयर्स के बारे में जानते हैं। देखो लेयर्स, ये है लेयर्स, ठीक है, हम लोग का अर्थ हो गया ये, और ये हम लोग का एटमॉस्फेयर यहाँ तक है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक हम लोग का एटमॉस्फेयर है। तो एक एक करके पढ़ते हैं, ओके।
Layers of atmosphere, the atmosphere is divided into following five layers. हम लोग का जो एटमॉस्फेयर है पाँच लेयर्स में डिवाइडेड है, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। इसके नाम में ही तुमको बहुत सारा आंसर मिल गया होगा। ट्रोपोस्फेयर सबसे निचला, मतलब सबसे नीचे वाला जो लेयर है वो ट्रोपोस्फेयर है। यहाँ पे ये जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेयर है, ठीक है। <clears throat> It is the lowest and the heaviest layer of earth. ये क्या है? सबसे निचला लेयर है और हेवीएस्ट है। It consist of the air that we breathe. <clears throat> जितना इंपॉर्टेंट गैसेस होता है जो हम लोग को सांस लेने में मदद करता है, जैसे ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, यही में मिलता है। All the weather changes takes place in this. और जितना भी वेदर चेंजेस है, विंटर हो गया, समर हो गया, क्लाउड्स फॉर्मेशन ये यहीं पे होता है। Clouds are formed here and bring rain and snow in the layer. जितना भी मौसम कैसे बदलेगा, बारिश होगी, ठंड होगी, तो यही लेयर में सारा प्रोसेस चलता है। फिर सेकेंड है, ये देखो ये इतना इंपॉर्टेंट है ये चीज़ कि तुम आगे बड़े हो जाओगे तो गवर्नमेंट का एग्ज़ाम चाहे कोई भी एग्ज़ाम में भरोगे तो ये सब क्वेश्चन आ जाता है अरेंज करने के लिए। तो सबसे नीचे वाला लेयर पूछ देगा, लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर पूछा कौन सा सही है, तो वन नंबर में ये होगा, टू नंबर में ये होगा, थ्री नंबर में कुछ और होगा, तो सजाना होगा, मतलब वहाँ पे लिखा हुआ रहेगा, तुमको पता करना होगा कि मतलब लिखना होगा कि कौन सा सही है, तो वो मालूम होना चाहिए। पहला है ट्रोपोस्फेयर, फिर आता है स्ट्रेटोस्फेयर। ये क्या है? तो it is a cloudless layer that lies above the troposphere. Troposphere के ऊपर होगा और क्या है, क्लाउडलेस है, इसमें क्लाउड तुमको नहीं मिलेगा। Ozone is present in this layer. ये ओजोन जो है ना, ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पूछता है कि कौन सा लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर में ओजोन पाया जाता है, ठीक है, तो ये तुम्हारा <clears throat> stratosphere में पाया जाता है। और इसका काम क्या है, इसका काम क्या है, इसका काम यही है, अभी बताएँ कि एटमॉस्फेयर है ये ओजोन, मतलब कि एटमॉस्फेयर, ये ओजोन स्ट्रेटोस्फेयर में लगभग यहाँ पे होगा, है ना, थोड़ा यहाँ पे होगा। ये जो हार्मफुल रेज आ रहा है, ठीक है, एटमॉस्फेयर में घुसा, और यहाँ पे है ओजोन लेयर, कहाँ पे, लगभग यहाँ पे हम लोग का ओजोन लेयर। तो ओजोन यही लेयर है जो एटमॉस्फेयर के अंदर प्रेजेंट होता है, जो रोक देता है हार्मफुल रेज को, रोक देता है, यूवी रेज हो गया बताया था ना, तो यही इसको रोकता है कौन, ओजोन लेयर रोकता है। It protects us from the harmful ultraviolet rays, ठीक है, फ्रॉम the सन। तो कौन रोकता है, तो ओजोन लेयर रोकता है। ओजोन लेयर कौन सा लेयर में है, तो स्ट्रेटोस्फेयर में है, है ना। Aircrafts usually fly in this layer, जो हवाई जहाज़ होते हैं यही लेयर में उड़ते हैं, मतलब ट्रोपोस्फेयर के ऊपर उड़ते हैं, मतलब बादल के ऊपर बोलते हैं ना, बादल के ऊपर उड़ते हैं हवाई जहाज़। तो बादल के ऊपर कौन हो गया, तो स्ट्रेटोस्फेयर हो गया। समझ में आया?
नेक्स्ट क्या है? मीजोस्फीयर। मीजोस्फीयर थर्ड लेयर है एटमॉस्फेयर का। The layer protects us from small rocks moving in the space called meteorites. <clears throat> अभी जस्ट बताएँ कि हम लोग का जो एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर में अगर कोई पत्थर इस तरह से आ रहा है, ग्रेविटी के कारण घुसता है, तो ये डिस्ट्रॉय हो जाता है, जल जाता है। क्यों? यही मीजो मीजोस्फीयर के चलते, ठीक है। इसको ये तबाह कर देता है। This meteorites burn in this layer and do not reach the earth surface, और धरती तक पहुँचने नहीं देता ये ना। फिर थर्मोस्फेयर है ना, ये क्या है? It is the fourth layer and the thickest layer of atmosphere. Thick layer है और सबसे गर्म यहाँ पे तुमको टेम्परेचर मिलेगा कितना, तो टू थाउजेंड डिग्री सेल्सियस, इतना गर्म है। इसीलिए क्या होता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहे हैं, जब भी एस्ट्रोनॉट्स, एस्ट्रोनॉट्स कौन हो गया, जो स्पेस में जाता है। स्पेस में हम लोग जानते हैं कि स्टेशन है, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन 400 किलोमीटर ऊपर, ठीक है। यहाँ पे साइंटिस्ट रहते हैं, रसिया के, अमेरिका के, सब मिल के बहुत सारे नेशंस मिल के बनाए हैं। यहाँ पे रिसर्च वगैरह होते रहता है। तो तुम देखते होगे रॉकेट से साइंटिस्ट लोग जा रहे हैं, तो जब जाते हैं <clears throat> तो बहुत सारा थ्रस्ट के वजह से पहुँच जाते हैं, पर <clears throat> जैसे वापस आते हैं तो एक कैप्सूल में आते हैं। कैप्सूल का मतलब है एक इस तरह से कैबिन होता है जिसके अंदर ये लोग मौजूद होते हैं, इस टाइप से, है ना। तीन लोग, तीन साइंटिस्ट होंगे इधर उधर, इस तरह से टाइटली पैक्ड होते हैं अंदर में। जब ये आता है एटमॉस्फेयर के अंदर, जब घुसता है तो इतना मतलब कि ये पूरा काला हो जाता है। जब धरती पे आता है ना तो पूरा काला जल जाता है। तो यही के कारण जब अंदर एटमॉस्फेयर आता है ना तो मीजोस्फेयर के कारण क्या होता है, सॉरी <clears throat> ये इतना डिग्री होता है, टू थाउजेंड समझ रहे हो, एक सौ डिग्री में, एक सौ डिग्री सेल्सियस में पानी उबलने लगता है। ये दो हज़ार डिग्री सेल्सियस है, सोचो क्या होगा। तो इतना में क्या होता है, यहाँ पे पूरा जलने लगता है, मतलब कि जलता एक्चुअली में नहीं है, बहुत ही टफ होता है। Space shuttles move in this layer. Space shuttles क्या होते हैं, इसी लेयर में मूव करते हैं। ओके ओके then exosphere क्या है? एक्सो मतलब, एक्सो का मतलब होता है बाहर, तो एक्सोस्फेयर क्या है, आउटर मोस्ट लेयर है, ठीक है। It contains the least amount of air, इसमें सबसे कम मात्रा में हवा मिलेगा, मतलब ना के बराबर, तुम यहाँ पे सांस नहीं ले पाओगे, ऐसा है, ब्रीथ नहीं कर पाओगे। No air exist beyond this layer, उसके बाद फिर कोई एक्सोस्फेयर के बाद कोई लेयर बचता ही नहीं है हवा के लिए। Satellites that orbit the earth are present है, और सैटेलाइट कहाँ होती है तो बताएँ, ये 400 किलोमीटर लगभग ऊपर आ गया एक्सोस्फेयर, ठीक है। Beyond the exosphere lies sphere, और एक्सोस्फेयर के बाद क्या आता है, स्पेस आ जाता है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ये तुम्हारा अर्थ है, ये ट्रोपोस्फेयर आ गया तुम्हारा, ये इसमें तुमको ऑक्सीजन, बादल वगैरह सब स्नो स्नो इसी में मिलता है। फिर आता है स्ट्रेटोस्फेयर में ओजोन है, यहीं में तुम्हारा एयरक्राफ्ट उड़ते रहता है। फिर आता है मीजोस्फेयर, जहाँ पे क्या होता है, मेटेराइट्स जो है जल के राख हो जाता है। फिर आता है थर्मोस्फेयर, जहाँ पे तुम्हारा स्पेस शटल ये सब रहेगा, ठीक है। और फिर एक्सोस्फेयर आता है जो उसके बाद फिर स्पेस आ जाता है, इसी में तुम्हारा सैटेलाइट्स घूमते रहता है एक्सोस्फेयर और थर्मोस्फेयर के बीच में इस टाइप से। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको देख लेना, याद कर लेना, ओके।
इंपॉर्टेंस ऑफ एयर, हवा का क्या इंपॉर्टेंस है? पहले बात तो हम लोग ब्रीथ करते हैं, इसके लिए ज़रूरी है, ठीक है। Air is made up of different kinds of gases. हवा जो है बहुत सारे गैसेस का मिक्सचर है, ठीक है, जैसे कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और भी बहुत सारे गैस है, पर ये मेन है। This gases are essential for the survival of plants, animals and organism. देखो ऑक्सीजन हम लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट्स लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग छोड़ते हैं, ऑक्सीजन प्लांट्स छोड़ते हैं, ये दोनों हम लोग चलता है। मगर नाइट्रोजन ज़रूरी किसके लिए होता है? प्लांट्स के लिए। प्लांट्स के लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन ही प्रेजेंट होता है हम लोग का एटमोस्फेयर, सेवेंटी एट परसेंट लगभग है। Okay, this gases are essential for the survival of plants, animals and other organisms. It also contains water vapour, yes vapour भी होता है, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं और स्मोक हम लोग के कारण। We can feel the air when it blows, हम लोग फील कर सकते हैं जब वो हवा चलता है तो। Moving air is called wind, जो हवा चल रही है तो उसको क्या बोलेंगे? विंड बोलेंगे ना। A gentle wind is called breeze, और जब हवा धीरे धीरे चल रही है समुद्र के किनारे, नदी के किनारे धीरे धीरे जब हवा चलती है उसको बोलते हैं ब्रीज, ठीक है। Whereas a strong wind is called a gale, और बहुत ज़्यादा जो आंधी तूफान जिसको बोलते हैं तो उसको क्या बोलेंगे? गेल नाम से प्रोनाउंस करेंगे। Very fast and strong winds are called storm, उससे भी ज़्यादा अगर कोई तेज़ हवा चल रहा, आंधी तूफान चल रहा है तो आंधी तूफान को क्या बोलेंगे? स्टॉर्म्स बोलेंगे। उससे कम को बोलेंगे gales. Storms that occur along with thunder and lightning are called thunderstorm. और जब तूफान चलता है उस टाइम बिजली भी कड़केगा, ठीक है, थंडर स्टॉर्म होगा, तो उस टाइम को क्या बोलेंगे? थंडर स्टॉर्म बोलेंगे। ओके, बिजली के साथ जो तूफान आ गया। प्रॉपर्टीज़ ऑफ एयर, उसका क्या प्रॉपर्टीज़ है? पहला, it occupies space, it exerts pressure. हवा जो है बैलून है मान लो, उसको फुलाए तो क्या हुआ, स्पेस ऑक्यूपाई किया और बैलून में, बैलून का वेट बढ़ जाएगा थोड़ा सा, थोड़ा सा एकदम माइन्यूट, तो वेट भी होगा और ऑक्यूपाई स्पेस भी करेगा और प्रेशर, प्रेशर होगा, तुम इसको दबाओगे तो ये प्रेशर एग्जर्ट करेगा। तो ये पॉइंट तुमको ये ध्यान रखना है, ये दोनों point. It has weight, weight भी होगा। It expands on heating, और हाँ हवा जो है एक्सपेंड करता है, हीट करोगे तो हवा एक्सपेंड करेगा। It is colourless and tasteless, हवा जानते ही कलरलेस होता है और टेस्टलेस होता है। कंपोजिशन ऑफ एयर, कंपोजिशन मतलब उसमें क्या क्या होता है? Air is a mixture of several gases, mixture होता है बहुत सारे गैसेस का। तो देखते हैं क्या है। देखो नाइट्रोजन 78% होता है, अच्छा इससे मुड़ जाना, यहीं से बता रहे हैं। नाइट्रोजन 78% होता है। नाइट्रोजन का काम क्या है? Nitrogen is taken up by the plants from the soil. Plants के लिए ज़रूरी होता है, वो कैसे लेते हैं? सॉइल की वजह से लेते हैं। हवा में नाइट्रोजन होता है पर एक बैक्टीरिया, बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं जो उसको तोड़ देते हैं। नाइट्रोजन को सॉइल में लाने के लिए बहुत सारे बैक्टीरिया काम आते हैं। जैसे यहाँ देखो, bacteria present in the soil converts nitrogen from the atmosphere into usable form, है ना। तो नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हालांकि 78% है फिर भी प्लांट्स को कमी हो जाता है नाइट्रोजन का, ठीक है। इसीलिए हम लोग आर्टिफिशियल बहुत सारा चीज़ यूज़ करते हैं ताकि नाइट्रोजन पहुंच पाए प्लांट्स को। ऑक्सीजन जो कि 21% है।
Oxygen is important for all living things to survive. जितना भी हम लोग लिविंग थिंग्स उसके लिए ज़रूरी है, प्लांट्स हो, सॉरी एनिमल्स हो, फिश हो या जो भी हो, हम लोग हैं इंसान, ज़रूरी है oxygen. It is necessary for burning. हाँ, आग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आग जलने के लिए ऑक्सीजन का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, इसीलिए हम लोग जो आग लग जाता है, जो फायर एक्सटिंग्विशर से जो उसको बुझाते हैं तो उसमें एक सी ओ टू होता है और बहुत सारा अन्य गैसेस होता है, तो क्या करता है, ऑक्सीजन का प्रेजेंस को कम कर देता है, ऑक्सीजन का प्रेजेंस को कम कर देता है, इसीलिए आग भी बुझ जाता है, समझे। अदर गैसेस जैसे कि carbon dioxide, argon, helium, neon, water vapour, ये कितना है तो वन परसेंट है, इसमें से zero point zero three percent carbon dioxide है। ये रहना बहुत ज़रूरी है, अगर ये इसका अमाउंट बढ़ गया तो फिर क्या होगा, अर्थ में हीट जैसे बढ़ रहा है, ठीक है, तो इसी कारण कार्बन डाइऑक्साइड के कारण बढ़ता है। तो carbon dioxide is needed by plants for preparing food by the process of photosynthesis. Carbon dioxide ज़रूरी है खाना बनाने के लिए प्लांट्स के लिए। प्लांट्स हम जानते हैं, प्लांट्स खाना बनाते हैं तो किस कारण, एक तो हीट सनलाइट लेते हैं, वाटर नीचे से लेते हैं और साथ ही साथ गैसेस लेते हैं, क्या लेते हैं, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। <clears throat> तो ये ज़रूरी है। Argon is used in electric bulbs. Argon जो है इलेक्ट्रिक बल्ब्स में जो गैसेस होता है जो है ना, तो यही आर्गन होता है। बैलून्स में जो, जो हवा में बैलून्स उड़ता है तो ये हीलियम रहता है, ठीक है। और जो ग्लो करता है, जो ग्लो करता है बहुत सारा तुमको ट्यूबलाइट भी मिलेगा तो उसमें बहुत सारे गैसेस रहता है, तो उसमें एक नियॉन रहता है, ठीक है, नियॉन। तो नियॉन गैस क्या करता है, ग्लो करता है, तो ग्लो साइंस करने के लिए नियॉन गैस का इस्तेमाल करते हैं। Okay, beside this gases air also contains water vapour, है ना, जो भाप होता है हवा में ये भी मौजूद है। The amount of water vapour present in the air at a given time is called humidity. Humidity बोलता है बहुत ह्यूमिड है, बहुत ह्यूमिड है, तो यही है वाटर वेपर का कम ज़्यादा होना, ठीक है। The amount of water vapour present in the air at a given time, उस समय में मौजूद होगा तो उसको क्या बोलेंगे, ह्यूमिडिटी बोलेंगे। ह्यूमिडिटी इंक्रीजेस आफ्टर रेन, जब बारिश के दिन में बोलता है ना, बारिश के दिन में बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होता है, क्यों, क्योंकि बारिश हुई है तो ज़्यादा ह्यूमिडिटी तुमको मिलेगा, तो बारिश के दिन में तुमको ह्यूमिडिटी ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि ह्यूमिडिटी इंक्रीजेस आफ्टर रेन, बारिश के बाद ह्यूमिडिटी इंक्रीज कर जाता है। When humidity in the air increases our sweat does not evaporate easily. Humidity बढ़ेगा तो क्या होगा, पसीना हम लोग का सूखेगा नहीं, पसीना हम लोग का बदन से सूखेगा नहीं, पसीना नहीं सूखेगा तो क्या होगा, हम लोग को ज़्यादा मतलब कि अकबकी लगेगा, ठीक है, तो अकबकाहट सफोकेशन बोलते हैं उसको। तो क्या होगा, our sweat does not evaporate easily, इसीलिए हम लोग क्या होता है, ज़्यादा गर्मी लगता है, अनकंफर्टेबल महसूस होंगे। When the humidity levels are high in the air, जब ह्यूमिडिटी हाई हो जाएगा तो बारिश के दिन में अगर तुम कुछ हार्ड वर्किंग काम कर लिए, पसीना गिर गया तुम्हारा, वो सूखेगा नहीं, सूखेगा नहीं तो क्या होगा, फिर थोड़ा अकबकाहट होने लगेगा और गर्मी ज़्यादा लगने लगेगा। अंडरस्टूड, ये रीज़न है।
तो लास्ट पॉइंट है आज के लिए पार्ट वन में, water like air water is also essential for existence of life. हवा कितना ज़रूरी है देख लिए, उसी तरह से पानी भी बहुत ज़रूरी है हमारे लाइफ में। Water is needed for drinking, bathing, cooking, washing, है ना, पीने के लिए, नहाने के लिए, खाना बनाने के लिए, धोने के लिए, ये सब ज़रूरी है। We get water from rain, lakes, ponds, rivers and wells. इस तरह से हम लोग को पानी यहाँ यहाँ से हम लोग को मिलता है। Water available through this sources is not pure as it contain substances such as sand, dirt and germs. तुमको लग रहा होगा बारिश होता है तो बहुत प्योर होता है, नहीं, बारिश जब होती है तो एटमॉस्फेयर में बहुत सारा गैस, हार्मफुल गैस, इंडस्ट्री का गैस है ना, इंडस्ट्री से जो धुआँ निकलता है, ये सब जो गाड़ी चल रहा है तो क्या होता है, ये हवा में जाता है ना, ये सब पॉल्यूशन क्या होता है, हवा में जाता है। और ये पॉल्यूशन के कारण जब बारिश होती है तो ये जो रेन है ये मिक्स हो जाता है, डिज़ोल्व हो जाता है बहुत सारा गैसेस में, और ये जहरीला टाइप से हो जाता है। इसीलिए सुनते होगे कभी एसिड रेन, एसिड रेन बहुत ख़राब होता है। तो ये जो पानी है बारिश, ये पूरा पूरी प्योर नहीं होता, ना ही पॉन्ड का पानी होता है प्योर, ना ही रिवर का, ना ही वेल्स का होता है, इसमें जर्म्स वगैरह होते हैं। इसीलिए आदमी को साफ़ सुथरा करके पानी पीना चाहिए, उबाल के पानी पीना चाहिए। It needs to be purified before we consume, उसे साफ़ होना चाहिए, जब हम लोग कंज्यूम करें उससे पहले साफ़ कर लेना चाहिए। Water that is fit for human consumption is called potable water. जो पानी ह्यूमन के लिए, ह्यूमन कंजम्पशन के लिए फिट हो उसको क्या बोलते हैं, पोर्टेबल, पोर्टेबल वाटर, ठीक है, important. Substances that make the water impure are called impurities. जो भी सब्सटेंस, जो भी डस्ट है, जो भी डर्ट जर्म्स है, इस तरह से कोई भी पानी को गंदा करता है उसको क्या बोलते हैं, इम्प्योरिटीज़, इम्प्योर चीज़ है। They can be soluble और इनसॉल्यूबल, वो घुल भी सकते हैं और ना ही नहीं भी घुल सकते। सॉल्यूबल मतलब जो घुल जाए, इनसॉल्यूबल मतलब घुले नहीं, तो ये दोनों इम्प्योरिटीज़ हो सकते हैं। The impurities that dissolve in water are called soluble impurities. जो डिसॉल्व हो जाए उसको क्या बोलेंगे, soluble impurities. The impurities that do not dissolve in water is called insoluble properties. जो इम्प्योरिटीज़, ठीक है, जैसे मान लो सैंड हो गया, कचरा हो गया, तो ये डिसॉल्व तो नहीं होता है मगर ये पानी को पॉल्यूट कर देता है, तो इसको क्या बोलेंगे, इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटीज़। तो आज के लिए बस इतना ही। We will meet in the next part of this chapter. Till then God bless you all.